हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग class-9th NCERT का exercise-1.1 को सॉल्व करेंगे। तो exercise-1.1 में फर्स्ट क्वेश्चन है कि is zero a rational number, can you write it in the form P by Q where P and Q are integers and Q is not equal to zero. Means क्या जीरो एक रेशनल नंबर है, क्या आप इसे पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं जहां पी और क्यू क्या हो, इंटीजर। तो जीरो रेशनल नंबर है क्योंकि रेशनल नंबर होने के लिए पी बाई क्यू के फॉर्म में जिसको एक्सप्रेस कर सकते हैं, तो जीरो को पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं। जीरो को हम लोग लिख सकते हैं zero by one, zero by two, ऐसे ही। तो इसका आंसर होगा yes, zero is a rational number. Zero एक रेशनल नंबर है। अब उसके बाद है कि can you write it in the form of P by Q, क्या आप इसे पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं? तो हाँ, हम लोग इसको पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो yes we can write it in the form of P by Q as zero by one, zero by three, zero by four, ऐसे ही बहुत सारा लिखा जा सकता है। और यहाँ पर जीरो बाई वन, जीरो भी इंटीजर है और वन भी इंटीजर है, और जो नीचे क्यू है वन, थ्री या फोर, ये सब जीरो के इक्वल नहीं है। तो इसका मतलब ये क्या है, रेशनल नंबर हो गया और इसको पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख दिए। अब क्वेश्चन नंबर टू में, क्वेश्चन नंबर टू में दिया है कि find six rational numbers between three and four. तो थ्री और फोर के बीच में सिक्स रेशनल नंबर को फाइंड करना है। तो लिखेंगे पहले सॉल्यूशन में थ्री एंड फोर। अब उसके बाद लिखेंगे we can write three and four as. अब थ्री और फोर को हम लोग लिख सकते हैं, थ्री और फोर को लिख सकते हैं three by one and four by one. अब इसके बाद जितना रेशनल नंबर निकालना होता है उससे एक ज़्यादा से हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं। तो सिक्स से रेशनल नंबर निकालना है तो सिक्स से एक ज़्यादा सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे। तो थ्री बाई वन में सेवन से ऊपर और सेवन से नीचे, मतलब न्यूमरेटर में भी और डिनोमिनेटर दोनों में मल्टीप्लाई करेंगे सेवन से।
तो ये हो जाएगा थ्री सेवन या twenty one by seven and ये फोर सेवन या ट्वेंटी एट बाई सेवन। अब ट्वेंटी वन बाई सेवन और ट्वेंटी एट बाई सेवन के बीच सिक्स रेशनल नंबर हम लोग लिख लेंगे। लिखेंगे required rational number numbers are twenty two by seven, twenty three by seven, twenty four by seven, twenty five by seven, twenty six by seven और ट्वेंटी सेवन बाई सेवन। तो ये सिक्स रेशनल नंबर हो गया थ्री और फोर के बीच में। अब क्वेश्चन थ्री में, क्वेश्चन थ्री में दिया है कि find five rational numbers between three by five and four by five. तो थ्री बाई फाइव और four five, four by five के बीच में फाइव रेशनल नंबर फाइंड करना है। तो सॉल्यूशन में लिखेंगे three by five and four by five. तो जितना रेशनल नंबर निकालना होता है उससे एक ज़्यादा से मल्टीप्लाई करेंगे। तो थ्री बाई फाइव में फाइव निकालना है तो एक ज़्यादा मतलब सिक्स से न्यूमरेटर में भी करेंगे और सिक्स से डिनोमिनेटर में भी। उसी तरह फोर बाई फाइव में भी ऊपर भी सिक्स से नीचे भी सिक्स से। और थ्री सिक्स या एटीन और फाइव सिक्स या थर्टी एंड ये फोर सिक्स या ट्वेंटी फोर और फाइव सिक्स या थर्टी। अब eighteen by thirty and twenty by twenty four by thirty के बीच में हम लोग लिख लेंगे required rational number. Eighteen by thirty के बाद हो जाएगा nineteen by thirty, twenty by thirty, twenty one by thirty, twenty two by thirty, इसके बाद twenty three by thirty, one two three four five. तो ये five rational number three by five and four by five के बीच में हो गया।